कि हम बच्चों का बेहद का बाप दरद जान करकरके उसके इलाज करने के लिए आया है, आया है ना, हमारे पास कौन सा दरद है, दरद का मतलब है दुख शान्ती, आज की दुनिया में दुख शान्ती है ना, इस कारण है उसी दुख शान्ती के दरद को जानने वाला एक ही है, क्योंकि उसके पास ही इलाज है, वो ही हमारे सदा सुख और शान्ती देने वाला बाप है, इसलिए उसे गाते हैं सुख दाता, शान्ती दाता, तो दरद को भी दो वही जानेगा नहीं, मनिश इसका अलाज नहीं कर सकेगे, मनिश का, मनिशा टेंपररी, वो टेंपररी शान्ती, टेंपररी के लिए आ, कुछ थोड़ा बहुत मिल जा, वो बातें अलग हैं, लेकिन ये सदाकाल की, सदाकाल का मतलब ही है, कि फौर्ट जनरेशन्स, आदी मध्यांत, आदी मध्या का भी मतलब है, सरीर लेते, सरीर में रहते, सरीर छोड़ते, सदा सुख, उसको कहा जाते हैं, सदाकाल सुख, तो ऐसा सुख, वहार जनरेशन्स के लिए, सवाय परमात्मा के और कोई नहीं दे सकता है, इसलिए बाप कहते हैं, तुमारे इस दर्द को, कि तुमारी दुख शान्ती क्यों आई है तुमारे पास, किसने तुमको ये दर्द दिया है, वो मैं जानता हूं, मैंने नहीं दिया है, ये भवान के उपर रख लेते हैं, भवान नहीं दुख दिया, भवान नहीं सब दिय वो कहते हैं, मैं कैसे बच्चों को ये दर्द दूंगा, हां, ऐसा कोई बाप देखा कभी, कि बच्चों को दुखी करें, हां, जब लोक इक बाप भी, कभी बच्चों को दुखी नहीं कर सकता है, मैं तो पर लोक इक बाप हूं, हां, तो पर लोक बाप कैसे बच्चों को तो उसमें आप क्या करेंगा, कोशिश करेंगे, आप तो और या बिमार पड़ेंगा, बच्चा इलाज करेंगे, कोई दुख आएगा, उसके निवारन का यतन करेंगे, पाकी ऐसे तो नहीं बाप, बच्चे को दुख देंगा, तो जब लोकिक बाप भी शरीर का है, जनम दे कोई दुख देने वाला पिता बी, कभी अपने बच्चे को दुख देने का सोचता नहीं है, वो सदा यही सोचता है, कि बच्चा सुखी बने, बच्चा लाइख बने, बच्चा होश्यार हो हाँ, सदा सुखी रहे, ऐसा भावना रहती है, तो जब यश्च शरीर के जनम, देने वाले पिता के पास वी ऐसी भावना, वो तो हमारे आत्मा का रूहान, उसको को रिया जाता है सचा मड की टो हमारे परमपिता को हमको कैसा दुख देंगा? तो वह दुख नहीं देता है, यह हमको दुख दरद किसने दिया है? माया ने अभी तो वह अगई है नहीं। बात कि हमको ये दुhr दर्द किस से दिया माया Maya को और अभी जान दे नहीं, माया का हर्थ भी अची तऱ ऐसे Maya का अर्थ भी अची तरह ऐसे उठी माया क्या है। और जो भी कुछा हिसाफों से दिखाई पता है संसार का ये जब माया है, इसलिए कई इसको आ, ऐसा समझ करके समझते हैं, इस जी से कहा है, ऐसा कोई ठिका ना हो, जो आ, इस शरीर में ना आवें, ऐसा कहां लीन हो जाएं, जहां से लोटे इने, ऐसे इसे उपाय बिचारे सो परता है, तो आत्मा को भी शरीर का अधार देना ही परता है, तो वो तो बाते नहीं है, इसको माया ने केंगे, न, माया एक अलग चीज है, वो कौन सी है, ये फाइब वाइसे, तो ये पांच विकार माया है, ये कोई ऐसी चीज जरूरी नहीं है, कि इनके बिना हमारा नहीं चलेंगी, यह तो हमारे दुख के ही कारण है, जब से माया का टाइम आया, राज चला, तब से दुख होना शुरू हुआ, बढ़ते बढ़ते बढ़ते, आज देखो आ, यह रावन राज, वो रावन बढ़ता जाता है, वो रावन को बना करके आ, उसका बोता है फी जि तो आभी वो बरस बरस जलाते हैं, बाप कहते हैं, बरस बरस जलाते हैं, पर तो जलता नहीं है, पांच विकार जलते हो तो जलाते रहते हैं, बरस बरस बराण, पर तुने यह तो प्रेक्टिकल जलाना है न, थाप पांचों विकारों को खतम करना है, इसलिए कहते हैं, इस इसको कैसे नाश करो, तो इसका उपाय मैं आकर के बत लाता हूँ, तो अभी उपाय बुद्धी में अच्छी तरह से आ गया है, कि इसका उपाय कौन सा है, उपाय भी सहज है, कोई इसके लिए और भी कोई हठ योग, प्रायाम, चराना या कोई भी कोछ भी नहीं, बरा इजी कि बस उस बाप के हो जाओ, जैसे लोप इतकर ऐसे भी कोई धन्वान हो, और धन्वान कहें कि मेरा बचा, मुझे बचा नहीं है, मेरा बचा बनो, तो बस जिस समय बचा बना, तो वो भी या, धन्वान हो जाएंगा, बचा भी कहेंगा, मैं भी लखपती है, बस कोई बच्चा बना तो वह भी उसी सेकन कहेंगा मैं भी लखपती कि मैं hair apparent हो गिया ना मैं भी लखपती तो देखो सेकन में कोई गड़ीब का बच्चा शावकार का गोत का बच्चा एडाप्टेब चिल्ड्रिन बनने से वह भी लखपती तो बच्चे मैं भी तो तुमारा असली पिता हूँ ना तुमने मेरे से रिष्टा relation छोड़ दिया है अभी फिर मेरे से relation रखो मेरे बच्चे बनने से तुम भी तो हाँ जो मेरी property है उसका तुम भी हकदार हो जाएंगे और ऐसे हकदार बनने से तुम सदा सुख शान्ती को प लखने में कोई देडी है उसके लिए अठियोग प्रायाम यह सब करना relation का मतलब है कि बाप का होकर करके चलो तो फिर बाप देखो ever pure है ना तो हमें pure होके चलना चाहिए ना तो बाप क्या है बाप की qualifications का कौन सी है तो बच्चे की qualifications का कौन सी होनी चाहिए तो हाँ हम बाप क को देखें और फिर अपने को देखें तो फालो करें ना कि बाप ever pure है तो हम impure से pure को होई ना तो आमको भी ऐसाई बाप के समान अथ्वा बाप से जो कुछ बल मिलता है उसी को धारन करने का है तो यह सबी चीजें है जो गुद्धी में रखकर करके और अपनी धाना को आग कि रूख हो यह करओ वह करवा, बाप क्या difficulty देंगा? बाप तो कहते है बचें बुद्ðी देरी टेरी हो गई है, उसको सीजा करवा, यह अपना मेरे में लगा यह बुद्धी तेरी टेरी हो गई है, एधर हो गई है माया की तरफ चली गई है, अधार पांच विकारों की तरफ तेरी चली गई है, अभी उधर से बुद्धी को निकाल करके, वो गितावे भी काने, दे से, दे के सर्व संबंदों से बुद्धी हटा करके, ये विकारी जो भी कुछ दे है, और विकारी दे का संबंद है, इन सर् रेक मंन मनाभव है, तो मन मनाभव का इćिया जा कि मन को मेरे में लगा हो, उधर से मन NICKाल कर कर का मन को मेरे में लगा ओको, खाले मन को बदलना है उधर से निकाल कि उधर लगाने की बाकी इसमें असन कमर, या कोई प्रान याम इने ही बातों कि हह्ट resilient सध्नाओं के have तो इसलिए बाप कहते हैं कि मेरा योग, जिसी योग अब अलसें, मैंने तुमको इतना उच बनाया और ये तुमारे दुखदर नाश किये, वो देखो कितना सहज हैं, तो अभी ये सहज ग्यान और सहज योग का, जिसको राज योग कहने में आता ही हैं, तो इसी का अपना प पाने का पुष्यात रखो, और बाप अपनी भी बायोग्राफी बहुत सहज समझाते हैं, उसी को समझने में भी कोई ऐसी कठना ही नहीं है, बाप मैं किता है, मैं तो निराकार हूं, लेकिन मैं आकर करके जो कर्तवय करता हूं, तो मैं भी कर्तवय कैसे करता हूं, तो वो भी सोल साइलेंस, उधर उपर की तो बात ही नहीं न, मुझे भी आकर करके काम करना है, मेरी भी जो मैं माय ग्यान दाता, ग्यान कासागर तो हिया की बात है न, जहां ग्यान है, तो मैं वहां ग्यान दूंगा न, तो उसी लिए मुझे आना पढ़ेंगा न, मन्शों को समझ समझाने के लिए, तो समझाने के लिए मुझे शरीर लेना पढ़ेंगा न, कैसे समझाओ, नहीं तो कोई रस्ता बतलाओ, भगवान को राय दियो, कैसे समझाया, उनका कोई और तरीका आता है किसको, बताओ, नहीं सवाए हम मन्शों को समझाने के लिए, क्योंको हम को समझ हम बेसमझ बन गई है, तो हमको समझाने के लिए भी तो मनिश चाहिए ना, हमको समझाने के लिए कोई कच्छ अवतार, मच्छ अवतार वो कैसे समझाएंगे, उसमें आये तो कैसे समझाएंगे, हम मनिशों को समझाना है, नि बेसमझ हम बने है, हमारी बेसमझी से तो हमारा स तब कुछा खतम हो गिया है, इसलिए बाप कहते तुम उचा बनो, फिर तुम्हारी सारी प्रकृति उची बन जाएंगी, इसलिए बाप कहते बचे तुम कोई तो समझना है न, तो तुम्हारे समझाने के लिए भी मुझे भी तुम्हारे जैसा बनना पड़ेंगा न, यानि म मनश का अधार लेके आता हूँ, और आता हूँ उसी का नमे, जिसका नाम रखता हूँ ब्रमा, तो इसमें भी कोई मुझने की बातने कई विचारे मुझते हैं, कि ब्रमा में परमात्मा आता है, ये कैसे, तब किस में आवे, कैसे समझावे, ये भी तो बया, कोहिश्चन है वो जो सुप्रीम सोल, नॉलेजफुल है, तो वो नॉलेज कैसे देवे, बिना और्गंस के, तो बोलना आत्मा सवाय शरीर के तो बोल नहीं सकती है, ने, आप भी आत्मा शरीर के आधार से बोलती हो, अगर आत्मा निकल जाए, तो बर आत्मा बोलती है, ना आत्मा बोलती बन के जीव का जाता है शरीर को, बाडी को, और आत्मा, आत्मा, तो जबी जीव आत्मा, यानि दो जीव और आत्मा, शरीर और आत्मा मिलते हैं, तब ही देखो, हाँ, भोलते हो, चलते हो, सब कुछ करते हो, तो दोरों काथा होना चाहिए, आत्मा अलग, शरीर अलग, तो द यहां कबर दाखिल कर देती है अपने रसम के मूझ बाँ, तो दोका चाहिए न, तो परमातमा को भी अगर knowledge देना है, तो कैसे देंगा, उसको भी तो शरील चाहिए न, अभी वो किसका शरील ले वे, तो यह भी समझने की बात है न, वो भी फैसला होना चाहिए न, वही किसका सरीले, तो कहते हैं, मैं आता ही हूँ अधर्म के काइं पर, जबी पत्त दुनिया है, तो पत्त दुनिया में मुझे को स्री कृष्ण जैसा सर्वकुन संपन, सोराकला संपूरन, संपूरन निर्विकारी सरी कैसे विलेंगा, ऐसे मनिश ही नहीं है न, आता ही हूँ यदा य ऐसे मनिश तो मैं बनाने आता हूँ न, तो जो चीज मैं बनाने आता हूँ वो चीज पहले कैसे होगी, हां होगे नहीं न, ऐसे मनिश, तो मैं आऊँगा तो मुझे कौम सा मनिश मिलेंगा, जरूब पत्त दुनिया में, पत्त शरीर वाला ही मिलेंगा न, इसलिए मैं आता है ना अपनी उसको भी purified बनाता हूँ उसके साथ साथ दूसरों को भी purified बनाते हैं तो यह easy है नहीं समझने में इसमें मुझने की भी कोई बात यह नहीं है क्योंकि वो तो परमात्मा भी तो soul है ना जैसे कहीं आप देखा होगा कि impure soul किसमें आते हैं जिसको भूत कहते हैं अभी देखे हैं को यह बड़े होंके देख किसमें भूत परवेश करते हैं बोलते हैं तो जब ही जैसे impure soul परवेश करते हैं वैसे यह pure soul, ever pure तो यह भी परवेश करकर करके बतलाते है knowledge जो impure soul परवेश कर सकते हैं तो क्या pure soul भी ever pure वो नहीं कर सकता है, क्यों नहीं कर सकता है, इसलिए बाप कहते मैं आता हूं, और आयर करके मैं यह knowledge देता हूं, लेकिन यह शरीर मेरा नहीं है, मैं temporary, तो शरीर का अधार लेता हूं, शरीर तो उसका है जिस आत्मा का शरीर है, तो है खाली temporary, loan पर, किराय पर समझो, loan पर समझ आता हूं, तो वो भी आत्मा सुनती है, कानों के द्वारा, वो भी तो बैठी है ना, आत्मा, मैं भी हूं, मैं सुनाता हूं, इस आर्गन से, वो इस आर्गन से सुनती है, उस ही महीं, फिर मैं सुनाता हूं, वो भी सुनती है, और दूसरे भी तुम भी आत्मा सब आर्गन सभी बातों को समझो। इसमें मुझने की कोई बात ही नहीं है, तो ये सबी चीजें समझने की हैं, इसलिए कहते हैं मैं उसी तन में आता हूँ, और उसका भी हिसाब समझाते हैं, कि ये आत्मा वो ही है, जो पहले-पहले से, स्री लक्षमी, स्री नारायन, आज इसको कहेंगे, वो ही फिर अपना चक्र 84 का पूरा करकर करके, अभी इसका वो चोरास्वान जनम है, तो ये लोस्ट है, बर्थ, किसका? श्री नारायन, जो सरवग्ण समपन था, वो आ सत्यूग, द्रेता, जनम काटते द्वापर, अभी एक कल्या यूग में, इसका 84, ये चोरास्वान जनम, तो अभी उसके चोरास्वेन जनम में आका के, उसी आत्मा को भी पुरिफाइड बनाता हूँ, जो जाका के, फिर श्री नारायन बनते है भविशा में, और फिर दूसरे भी जो सुनते है, वो भी आँ, उसी प्रालबद को पाती है, तो ये तो सीधी बात है, ये सारा चक्कर है ना, जिसी सभी बातों को समझना है, तो ये बाते हैं समझने की है, अभी ऐसे भी नहीं विश्णू के सरीर में आवे, या शंकर के आए, क्योंकि शंकर तो है आकार, उसको तो यहाँ, मनिश ही इधर को चाहिए ना, शंकर तो इधर का है यह नहीं है, वो तो है आकार, जो तो सिर्फ अभी विनाश के लिए, उनका विनाश का दिखराते हैं रूप, और विश्णू तो है, इस साख्यात का, चार बुजए वाला कोई मनिश होता ही नहीं है, यह सिर्फ साख्यात कार में, यह सिंबल साख्यात कार होता है, दो बुज़ा नारी की, दो बुज़ा नर की, कि तुम ऐसे देवी देता बनते हो, यह मैंनो अबजिक्ट का साख्यात कार, बाकी यह है, मनिश, क्योंकि आप देखेंगे, चित्रों में भी बिर्मा को दारी बारी दिखलाती है, उसको नहीं दिखलाती है, तो वो human का धुरा उसको निशान देते हैं, आप देखें नहीं, वो दारी का दिखलाती है, बिर्मा की दारी दिखलाती है, कहां clean shape भी रखते ह लेकिन विश्णु और शंकर को कभी डारी बारी नहीं देते हैं, तो उसको human की कुछ निशानी देते हैं, तो उसकी माना है कि पिर्जा पिता बुर्मा, न कि पिर्जा पिता विश्णु, या पिर्जा पिता शंकर, पिर्जा पिता बुर्मा, तो वो human, इसलिए बाप कहते है तो मुझे human जिसका मैं नाम रखता हूँ बिर्मा क्योंकि उसके ग्वारा new humanity अत्वा new generations का आरंब करता हूँ इसलिए बिर्मा the creator यानि बिर्मा से नहीं रचना रचवाता हूँ इसलिए उसका नाम बिर्मा रखता हूँ बिर्मा तो वैसे हर एक बाप है नहीं घर का बिर्मा है ऐसे कहने में आता है हद के हिसाब से तो सब बिर्मा है किसी तरह बाप जो घर का है इस तरी को ले आया या फिर बच्चे पैता किया तो घर का बिर्मा हो गिया क्योंकि रियेटर को ब्रमा कहा जाते हैं, बाकि ब्रमा को इतीन मुख वाला या तीन सुरु वाला या या शेशी बातें जो बना दिये शास्तर कारोने और चित्र कारोने वो कोई बात नहीं है, तो ये सवी चीजों को समझना वो जो त्रमूर्थी सुना है न अभी त्रमूर्थी वाना ब्रमा, विष्णु, शंकर, ये तीन है न तो उन तीन को मिला करके वो तीन सुरु दे दिये उसके, तो उनको समझा ब्रमा को तीन सुरु रख दिये, तो ब्रमा त्रमूर्दी कर दि और त्रमूर्ती है परमात्मा, यानि तीनों रूपों से ब्रमा विष्णु शंका से यह destruction और construction और फिर जो construction करता है दुनिया, उसकी पालना की यह MN object, यह वैरतों के बापने समझाया है, तो बातें ऐसी हैं, लेकिन इन बातों को यथारत रीच से न समझने के कारण विचार तो फिर आक करके समझना चाहिए, बाकी इसमें भिषुण होना चाहिए कि इसको क्यों ब्रुमा बनाया है, ब्रुमा तो ऐसे रुआ ओंडरे अब बाप व्रुमा है, वो अर्थ समझना है, ब्रुमा का यह MN है क्या है, ब्रुमा का जाते है würस क्रिएटर को, रों इसे घर क करियेट कराएगा नहीं, Humanity को, Human के द्वारा ही करेंगा न, इственно परमात्मा उसमें आकर ये पुरीटी का ालेज देता है इसे पुरीटी का नौल इस financi Тем Чलिस को गहते है मुखवनसावलि, मुखवनसावलि का आति जे न, मुखवनसावली के अदमी निकल आए, तो कहीं ऐसे नहीं मुखवन सावली तो जो मुखद्वारा परमात्मा ने नौलेज सुनाया, उसकी धाना से हम प्यूर बने आए, तो अभी purity की जनरेशन में चलेंगे, तो हम purity कहां से ली, मुखद्वारा नौलेज से, इसलिए हम purity की संतान हो गई न, यानि purity में आने वाले, तो वो हो से परमात्मा ने नौलेज सुनाया, नौलेज से अभी प्यूर होगा के purity के जनरेशन में चलते हैं, तो मुखवन सावली का अर्थ ये है, पर वो न समझने के कारण का ही समझते हैं, मुखवन सावली का अर्थ निकले हैं, ऐसी लिए ऐसी बाते बहुत शास्त्रों में बेर करन कानों से निकला, मुखवन सावली का अर्थ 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 करके बाप समझ जाते हैं, बाकी कैसे और क्या ये सभी यथारत बाते अभी बाप समझ जाते हैं, जिसको समझ करके और प्रक्टिकल लाइफ को बनाना है, कभी समझ गए हो ना, सभी बातों को यथारत क्या है, और यथारत हमारे जीवन के लिए क्या है, इन सब बातों की बच्ची को, अच्छा, आप लोगों को English में समझाएंगी, देखो छोटी है, और बातें बड़ी सुनाएंगे, मुड़को छोटा, बात बड़ी, आप लोगों को बड़ी बातें, world history and geography, समझाएंगे यह बश्यक्षन करेरा। यह नुड़ से लुखापून करें अच्या. मुजबैंगा जुफिती प्रत्रश जाओ ट्रहें। स्वाह। प्रत्रफिती नुट्रा जॉट्ष्छिवा प्रत्रश्तर स्वाह। इवन्चेशी विफिंड नह्त एंठोब्य एं।्प्रॉई malfunction भीस ऑफ शिर्टॉश्वा शिरच्विक्वर्णीइ वृओं़ demiş date डुच्छिका में उसी तक्तिकी शेंकर जूट्षिवा इस ट्रृणित रुट्टा धुआट्टी शेयु जान्वाल में इदप्प्रेश्र नुझावन ऑल्यॉज और हैंध। International and civil wars and natural calamity are the means. This is the Kalpa of 5,000 years. There are five Yugas in this Kalpa. They are Satyukha, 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 Ketayukha, Dwaparyukha, Kalyutha and Sangamyu. इसारा इदर करो सम्जा उदर. इसारा करके, इसार्यू. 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 इस That's right. So we are Sitting नाप धृह मुपश। अभाम कहो भ्हाम हो प्रोबताक्त कीछा स्र० की यह माथ आयग्र्यूऩी नैंजनने एिगा हुआ आग ऌताग्याए। इस इस आपक्रेट प्रूटे कीछ चुब्लूड ट्रूडबस अप्रूड़प्टेस्ट थर्धूपं अरवत वादियान्स डीगौद प्राही में 2,500 य mores. वव्ल्द इनर्षी व दुट्सी हार गुट्सी हारे लुट्सी हार। ववोप यहारे दुल स्टुंधन स्ट्राचर चान्राथा। संस्टि की safely डोजी कि यहार स्ट्राचर गप 20utions इसज़ एटे ए gost and that is ॉर्यवन उGO एर द। आर द्थर चंड ब्राहम् He is the first prince of Satshiva, that is Kiriti Shna. These are the Russians and Americans. They are fighting for their hands. Look, this sense of eruptions will describe one another in an international atomic war. ये कहानी है कि ये दो बिल्ले के रूप में क्यों रखे है? एक कहानी है बहुत मशहूर है, कि दो बिल्ले आपस में लरे थे, और मक्हां पीच में से मंदर खातिया थे. वो एक कहानी है, वो दो बिल्ले कोई कहां से मक्हन दे राये थे, और आपस में लरने लगे. तो एक बंदर चलाक था, उसने का, ओ हम तुमको एक शी करें, तरादू लेकर करके, वो तोलता गिया, और ज्यादे ज्यादे थोड़ा-थोड़ा उसे लकंते, प्रादे रादे मक्हां उसने कहां गया, जैसले वो कहानी परी मशा हूर है ना, इसले पर उसने वो रखावाइ जोबिले और मक्हम बीच में, वो जचट कहा जाता है, जटा का मिचमो. He is from, he is from, he is from, he is from European. One another in an international atomic war, Mahabharas, like 5000 years ago. This is the rosary of 108 piece. Almighty Goshiva's non-violent army of Bharat Mother Shakti which transforms the Iron Age Vicious World into Golden Age Wiseless World by means of the might of Godly Knowledge, Yoga and Supreme Purity. That is the end of old world, beginning of new world. Yes, conflict, beginning of old world, beginning of new world. This is the end of old world and beginning of new world. That is the cycle of conflict. This is the end of new and this is the prodent week. Acha. 16 degree. Acha. Acha bai, it's an question, we have of course published. No, it's not asked what is this. Acha bai, this is both the kumayaroids. But then we will not be a soul. It is a soul, क्या जोग आप लेंगी? शिसिंग डिगडी? अच्छा वो तो तुम जितना अपने को आप अच्छा बनाएगी और धाना रखेंगी अच्छी अच्छी तो फिर जरूर अच्छी है, ले शक्ती है और लेने का अच्छा पुशाद रखी है, क्यों का? ठीग है न? ये भी अच अच्छी है, इस ता ना क्या है? भीना, ये तो है शरस्थी की भीना, तो बजेंगी, अच्छा आप लोगों का ताइम हुआ है इसलिए तो मिन साइलेंज, जगा दो बजेंगी. Silence का मतलब, अपने बेहत बाप को याद करो. I am soul, son of supreme soul. ऐसा अपनी बुद्धी को हर वक्त, हम उस बाकी बचे हैं, ऐसा समझ के हर वक्त रहो, और इस body से detach. ऐसे समझो, काम करते हो तो भी ऐसे समझो, मैं हाथों से लिखवाता हूँ, लेकिन कौन? आत्मा. मैं इस ओर्गन स mot他们, इस organ से सुनता हूँ, कौन? आत्मा. तो हर वक्त सुनने के समय, ऐसे समझो, I am soul, इससे सुन रहा हूँ. I am soul, इससे बोड़ रहा हूँ. I am soul, इससे बोल रहाूँ, I am soul, इससे देख रहा हूँ. ये खिर्किळिया है, खिर्किया हा. तो ऐसा ऐसी अपनी हर वक्त काम करते भी अपने को अत्मा conscious हत्वा soul conscious और God conscious समझने से तो क्या है हम उसे कोई ऐसा बुरा करम नहीं होगा और इसे हम अच्छे बुरे करमों से भी बचे रहेंगे और फिर God की याद भी रहने से और हमारा वो योगा अगनी से पाक भी दगा दोंगे तो डबल फाइदा मिलेंगे यह प्रैक्टिस चाहिए अभी यह जो सुनाया ना इसकी प्रैक्टिस चाहिए हर वक्त अपने को soul conscious और God conscious रखकर करके चलना किस तहें से चलना इसी तरह से देखो ऐसा नहीं देखना नहीं आखे बंद करना है देखो परन तु देखते क्या देखो यह भी soul है I am soul यह भी soul अभी इस खिरक्यों से हम किसको देखते हैं बले देख रहे में यह बाड़ी आती है और तो हमारा ध्यान अटेंशन soul के ऊपर कि यह भी soul है हम और यह एक ही बाब के बच्चे है परन तु आइन विचारे को पता नहीं है अभी इसको पता देना है अचा पता है तो आए भी भाई अभी यह बाब को जान करके अपना हक ले रहे हम भी उसे अपना हक ले रहे है इस इसी तरीके से बुद्धी में ऐसा रह तो इसको कि कर्म करते भी हम soul conscious तो ऐसे अपने बुद्धी को रखने का है और बायोग्राफी को समझ गए हो लहां परमात्मा का अक्यूपेशन परमात्मा की बायोग्राफी क्या है देवताओं की क्या है तो मनिश देवता हो सकता है मनिश परमात्मा नहीं हो सकता तो यह समझना है इसलिए ऐसे नहीं हमको कोशिश रखने की है मनिश से देवता बन करने के, देवता का मतलब ही है, qualified, कौनसी qualification से स्थ्रेष्ट है, सरोगुन संपन, सोला कला संपुरन, संपुरन निर्वेकारी, इसलिए हमें कोशिश वो करने के, जिसमें आत्मा भी प्यूर, शरीप भी प्यूर, बाकि वो तो एवर प्यूर है, वो तो God is one, तो हमको कोशिश क कौन सी कहनी है, क्या बनना है, वो aim and object का knowledge होना चाहिए, यह सभी समझने की बाते हैं, जिसको समझ करकर के, अपना कोशिश है, तो अपना पुर्शार ऐसा रखने, अच्छा आप लोगों का time होता है, हम तो बैठे हैं, हम तो कहेंगे बैठे रहों, हम तो कहेंगे बैठे र अच्छा उच्छा आप tää पारवत्यर है, हम तो लो यह सुर्चारी का आख है, तो कह भी सिता किने है, बैहं बैंकुंट का बोला है, उब बैंकुंट मां, हम ऊन्निमां, हτά हुआ यह हमारी कोोन है, He our mother, Durga, Durga अच्छा इे Durga Diana Genki Acha औ Strength, नहीए पगडों, हम ए करे बड़ी का दे وجा था अरा था जा ना जाeten तो शाजए सिमन शाद माम एपलेनी जाद प्रना था वाया जाए के याए कुशे गातिवों जाद आ अाँ, बęबी तो केच चाने में दो, है के तो श्कुल में टे रगए दे लिए, मुं कोुरा है कि नैं। पाइसां सकती कूरेने वाखाई कि आया। हाँ, आला जंडरी गो मरी दाति , हाँ. अधू… हाँ, ऎा हाँ, या या, या, जामन सभेख फिर सिये , हाँ. दो जो कiku रंग करेंक ह कि अधके एला क्या now, kिहां. नहीं नहीं नगूषा आचा किलो क्लिए क्या इ rebels मुझा मुरदॉ आचा देखो इसने अछायखे शिष्की का गोला कड़ना है मैं देला शुर आत्मा मियँ है नहीं के से खोला मिन पैरraszam अपने नहों की दरा खातरी करते हैं, दोन माइप ज़्षे लिए तो फिर नहीं है जो दो फिर रहेंगा जब एप लेगा लिए लिए इन एडवांस है यह है इन एडवांस मिलती है जाना है आगे जाना है तो यह मिलता है ठीए, कि आप लोगो को आगे जाना है जब लोगो को तो सम्झेंगे आपको ममा आगे बिठायकाय के लिए जब लोगो की मिली नहीं गोने कि जैंटी बाप जाना है इनमों को डवांस मत चेपकर तो रही है राजवांस पाद दोका को प्रविट्टी का को खेली है, डवल खेली है ना यह हमारे इतको Crash वी किया पत्प एकशा वी संक्यilा जड़ा घेलो ये बेवी भाही जूथ रह ये मैं हाक पर वनमें कुछे मालनी है आच्छा पावर तो अभी ज्ञान से लेका है इससे नहीं है इसा नहीं सम्मिना ये खाने से पावर आजाएंगा पावर तो पिर भी ज्ञान और योग से मिरेगा इसी ले तो फिर धाना रखनी परें गे रिख्या है जो नहीं है ना ते रनों के साथ सबी पिक्निक का रखना बार कहा चलेंगे, बार तो देखो दुनिया की आवाजों से, दुनिया की निघाओं से हम दूर है ना, हम कहें कोई ऐची भी दुनिया की निघाओं और आवाजों से निघाओं से बहुत दूर दूर ले चल, तो यहां कोई जंगल को है नहीं, जहां एकाम तो, तो अपना वो पिर देखे हैं लाकिन इनुधो से बस करें जसमें सभी हसके ले फिर इनों को देखें लेकिन एक बाइनों को जिस सभी वार उनों को इस है अनल आफने गुजन खाने को रहेंगा तो इनको फिर पिकनिक कराना है इच्छा बहुत इच्छा पुछ भी है, शिंदी हो, पंजाबी हो, यूपी हो, आप सब एगी बाप के बच्ची है, उसी पर समझना है, और अभी बाप के उपर हक लगाने, अभी है उसके पोत्रे, पोत्रे बनने से वर्षा मिलेंगा, कहते हैं निए ग्रेंफादर का प्रॉपर दी का, तो पोत्रे ब वर्षा मिलेंगा, इसलिए जब भी इर पड्रॉपर बीच मेर आते हैं, तब है पोत्रे की बाप, तो राम बनेगा, भ्रमर बनेगा, तब है पोत्रे का, और वर्षा की बाप, नया दो वैचे बचे तो सब बर क्चे तो सब है, शिववांशी तो बढ़ेंगा, आप तब झाल झाल